नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Trick Point में। दोस्तों, आज हम लोग ऐसे टॉपिक के बारे में चर्चा करने वाले हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और अगर याद करने की दृष्टि से देखें तो काफ़ी ज़्यादा कठिन है। तो बस आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, बाकी मैं आपको महत्वपूर्ण आगामी खेल प्रतियोगिताओं को अच्छे से याद करवा दूंगा। जब मैं आपसे एमसीक्यू टेस्ट सॉल्व करवाऊंगा टेलीग्राम पर तो आप पाएंगे कि आपको सभी प्रश्नों के उत्तर अच्छे से याद हो चुके हैं। तो देरी ना करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं तैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल की, जिसका जो आयोजन है वो फ्रांस में किया जाना है और कब किया जाना है, सन 2024 में। साथ ही साथ चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन जो ओलंपिक खेल है इसका आयोजन अमेरिका में किया जाना है और आपको पता है जो ओलंपिक खेल है इनका आयोजन हर चार साल में किया जाता है। तो चौबीस चार अट्ठाईस यानी सन 2028 में चौंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन किया जाएगा। अगला जो है वो है पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल, जिसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया जाना है और इसका आयोजन अट्ठाईस चार बत्तीस यानी 2032 में किया जाएगा। तो तीनों को हम लोग आसानी से एक साथ याद करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए तैंतीस में दो तीन लिखे हुए हैं, तीन और तीन। आपको पता है तीन और तीन को अगर सीधा कर दें तो कैसा लगेगा देखने में, आठ की तरह। और मैं अगर आपसे ऐसा बोलूं कि तीन गुणे आठ कितना होता है तो आप बोलेंगे चौबीस होते हैं, है ना। तीन और तीन दोनों को उल्टा सीधा करके अगर एक साथ कर दूं तो तीन और तीन जो है आपस में फंस कर आठ बन जाएंगे। तो तीन आठ बन गया तो आठ गुणे तीन बराबर चौबीस। और मैंने बोला कि तीन और तीन फंस कर आठ बने हैं तो फंसना फॉर फ्रांस, है ना। तीन और तीन देख रहे हैं आप कि फंस कर कैसे बन गए हैं, आठ बन गए हैं, तो फंसना से फ्रांस हो गया। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि तीन अट्ठे चौबीस होता है, तो तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल जो है वो 2024 में फ्रांस में आयोजित किया जाएगा। अब आपको तैंतीसवां याद हो चुका है कि 2024 में है, तो 2024 चार अट्ठाईस और अट्ठाईस चार बत्तीस यानी चार चार साल के अंतराल में होंगे। अब देखिए जो चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल है ये अमेरिका में आयोजित किया जाएगा और पैंतीसवां जो है ये ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा। तो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया कि तीन और तीन फंसकर क्या बन गए हैं, आठ बन गए हैं। अच्छा, तीन और तीन फंसकर आठ बन गए हैं, आपको पता है तीन और तीन छः होता है, लेकिन आठ बन गए हैं तो जाहिर सी बात है कि ये पहले से ज़्यादा अमीर हो गए हैं, इनकी जो वैल्यू है पहले से ज़्यादा बड़ी हो गई है। तीन और तीन छः होते हैं, लेकिन यहाँ पर वैल्यू हो गई है आठ, फंसकर बनने से आठ हो गए। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि तीन और तीन फंस गए तो अब पहले से ज़्यादा अमीर हो गए हैं, इनकी जो वैल्यू है पहले से ज़्यादा हो गई है, तो अमीर फॉर अमेरिका।
और आपको पता है अगर इन तीन और तीन को अलग करना है तो आठ जो सीधा दिख रहा है उसको किसी न किसी चीज़ से काटना पड़ेगा। अगर काट देंगे तो ये जो तीन और तीन फंस गए हैं ये अलग-अलग होकर तैंतीस जैसे दिखने लगेंगे। तो काटने के लिए किसी न किसी अस्त्र शस्त्र की ज़रूरत पड़ेगी, तो अस्त्र फॉर ऑस्ट्रेलिया। तो आप ऐसे आसानी से याद रख सकते हैं कि तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक फ्रांस में, चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक अमेरिका में और पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो है वो ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा। बाकी वर्ष मैंने आपको याद करवा ही दिया कि तीन और तीन फंस के आठ हुए तो आठ गुणे तीन बराबर चौबीस, दो हज़ार चौबीस, और फिर चार चार साल का अंतराल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं चौबीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की, जिसका आयोजन पहले हो चुका है 2022 में, और कहाँ पर हुआ है तो इसका आयोजन हुआ है चीन में। अब यहाँ पर देखिए, इसको मैं इसलिए याद करवा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जो 25वां है केवल वही अभी तक डिसाइड हुआ है, 26वां जो शीतकालीन ओलंपिक है वो डिसाइड नहीं हुआ है कि कहाँ पर होगा। तो 24वां जो है वो 2022 में चीन में आयोजित किया जाएगा और जो 25वां शीतकालीन ओलंपिक खेल है ये 2026 में इटली में आयोजित किया जाएगा। मैंने आपको पहले ही बताया कि ओलंपिक खेल जो हैं वो चार-चार वर्ष के अंतराल में होते हैं। अगर शीतकालीन की बात करें तो अगला शीतकालीन चार साल बाद होगा, लेकिन अगर शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन दोनों की बात करें ना तो गैप केवल दो साल का होता है। ठीक है, एक शीतकालीन होगा फिर उसके दो साल बाद एक ग्रीष्मकालीन खेल होगा, तो ऐसा गैप रहता है। तो यहाँ पर देखिए चौबीसवें को भी याद कर लेते हैं, अभी रिसेंटली हुआ है तो जाहिर सी बात है एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए चौबीसवें में आपको एक शब्द मिल जाएगा चाय बीच। ठीक है, चौबीस चाय बीच मतलब चाय बेचने की बात हो रही है। अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं कि चाय सबसे ज़्यादा कब बिकती है तो आप बोलेंगे बारिश के समय में, है ना। बारिश के समय में लोग सबसे ज़्यादा चाय पीना पसंद करते हैं। और आपको पता है चाय से एक देश का नाम आएगा, वो है चाइना। चाय चाइना, तो चाइना से आपको याद हो जाएगा कि ये जो है चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक जो है वो चाइना में आयोजित किया गया था। चाय सबसे ज़्यादा कब पी जाती है? बारिश में, बारिश फॉर बाईस, ठीक है, बारिश फॉर बाईस हो गया। तो ऐसे याद रखिएगा कि चौबीसवां जो शीतकालीन ओलंपिक है 2022 में चीन में आयोजित किया गया था। अब जो आगामी है वो है पच्चीसवां शीतकालीन ओलंपिक, जो कि 22 के बाद चार साल बाद होगा 26 में। तो यहाँ पर देखिए ये कहाँ पर आयोजित होगा, इटली में आयोजित होगा। तो आपको पता है कि चाय पीने के बाद क्या करते हैं, बिस्किट भी बहुत सारे लोग खाना पसंद करते हैं। तो आप ऐसा बोल सकते हो कि चाय के बाद बिस्किट ली, है ना, बिस्किट ली। तो बिस्किट ली में आपको एक शब्द मिल जाएगा इटली, बिस्किट ली, इटली मैच करता है ना। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं कि पच्चीसवां जो शीतकालीन ओलंपिक है वो इटली में बाईस चार छब्बीस में आयोजित किया जाएगा। या फिर दूसरा भी तरीका है कि यहाँ पर चाय की बात हो रही है तो मान लीजिए घर में कोई मेहमान आता है तो पहले क्या देते हैं, चाय देते हैं, ठीक है। फिर चाय नाश्ता देने के बाद क्या करते हैं, उनको भोजन की व्यवस्था भी करते हैं। तो ईट मतलब खाने की व्यवस्था भी करते हैं, तो ईट फॉर इटली, ठीक है। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं आसानी से।
इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं चौथे युवा ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की। इसका आयोजन 2026 में सेनेगल में किया जाएगा। साथ ही साथ चौथे युवा शीतकालीन ओलंपिक का जो आयोजन है वो 2024 में दक्षिण कोरिया में किया जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये दोनों के दोनों चौथे एडिशन है, लेकिन एक ग्रीष्मकालीन है और एक शीतकालीन है। मैंने पहले ही आपको बताया था कि जब ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन की बात होगी तो दोनों के बीच का अंतर कितना होता है, दो होगा। लेकिन जब केवल ग्रीष्मकालीन की ही बात होगी तो अंतर कितना होगा, चार सालों का होगा आयोजन का। तो ये चीज़ तो आपको क्लियर है, पहली चीज़। अगर आपको ऐसे नहीं याद करना है तो मैं आपको दूसरे तरीके से याद करवा देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं चौथे युवा ग्रीष्मकालीन की। ग्रीष्मकाल मतलब गर्मी का समय, और चौथे में यहाँ पर चार शब्द लिखा हुआ है, चार को कर लेते हैं चेहरा, चेहरा, चेर, है ना। तो यहाँ पर चेहरा शब्द मिल जाएगा। तो चेहरा गर्मी के समय में आपने देखा होगा जो गर्ल्स होती हैं वो कवर करके चलती हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनकी जो छवि है, उनका जो चेहरा है वो ब्लैक ना हो जाए, काला हो जाएगा गर्मी में धूप लगेगी तो। तो आप ऐसा कह सकते हैं कि चेहरा, चेहरा मतलब चेहरा से चार शब्द मिल जाएगा। तो चेहरा गर्मी के समय में ग्रीष्म काल में जो गर्ल्स हैं, गर्ल्स मतलब सेने गर्ल शब्द लिखा हुआ है, सेने के बाद गर्ल शब्द लिखा हुआ है ना, तो गर्ल को कर लेते हैं गर्ल। तो जो चेहरा है ग्रीष्म काल में गर्ल्स जो है वो छुपा कर चलती हैं, कवर करके चलती हैं, जिससे कि उनकी जो छवि है वो काली ना दिखे। छवि फॉर छब्बीस यानी 2026। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि चौथा युवा ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो है 2026 में सेनेगल में आयोजित किया जाएगा। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूँ कि चेहरा काला कब नहीं होगा, तो आप बोलेंगे शीतकाल में। शीतकाल मतलब ठंडी के टाइम पे, ठंडी में धूप कम होती है, तो जाहिर सी बात है ठंडी के टाइम पे जो चेहरा है वो काला नहीं होगा। कारा फॉर कोरिया यानी दक्षिण कोरिया। तो ठंडी के टाइम पे मतलब शीतकाल में, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि चौथा युवा शीतकालीन जो ओलंपिक है वो दक्षिण कोरिया में आयोजित किया जाएगा, क्योंकि शीतकाल में जो चेहरा है, चेहरा से आपको चेहरा से चार शब्द याद रखना है, तो जो चेहरा है शीतकाल में करिया नहीं होता है, तो करिया फॉर दक्षिण कोरिया। और इसका वर्ष याद करना है तो कोरिया में कोर को कार कर लेते हैं। कार के लिए क्या चाहिए, चाबी चाहिए ना, कार चलाना है तो चाबी चाहिए, चाबी फॉर 24, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि चौथा युवा शीतकालीन ओलंपिक 2024 में दक्षिण कोरिया में होगा और चौथा युवा ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2026 में सेनेगल में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल की। जो सै इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल की। जो सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल है इसका आयोजन सन 2023 में गोवा में किया जाना है।
अब देखिए यहाँ पर सैंतीस में आपको एक शब्द मिल जाएगा सैती, मतलब सत्य शब्द, ठीक है। सत्य को ट्रुथ भी बोलते हैं और ट्रुथ में आपको दो शब्द मिल जाएगा, टू और थ्री, ट्रुथ टू और थ्री यानी 2023। तो वर्ष तो आपका क्लियर हो गया कि इसी वर्ष होना है। अब यहाँ पर राष्ट्रीय में आपको एक शब्द मिल जाएगा ट्री, राष्ट्रीय, ठीक है। तो ट्री की बात हो रही है और आपको पता है ट्री सबसे ज़्यादा कहाँ होते हैं, वन में होते हैं। और हमेशा मैं जब भी गोवा आता है तो गोवा को याद करने के लिए गो वन करता हूँ। तो अगर आपको ट्री देखने जाना है बहुत ज़्यादा तो आपको जाना पड़ेगा कहाँ, वन में। गो होना पड़ेगा वन के लिए, तो गो वन फॉर गोवा। तो याद रखिएगा कि सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 में गोवा में आयोजित किया जाना है। और अगर आपको छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल याद रखना है तो आपको पता है राष्ट्रीय खेल हर वर्ष होता है, तो 2022 में हुआ था, वो हुआ था गुजरात में। तो राष्ट्रीय को वहाँ पर याद करने के लिए रात्रि कर लीजिए, और रात्रि मतलब रात होता है, रात फॉर गुजरात। तो इससे पहले वाला गुजरात में आयोजित किया गया था। कोई दिक्कत नहीं है ना, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं एशियाई खेल की। तो जो उन्नीसवां एशियाई खेल है इसका आयोजन चीन में सन 2022 में किया जाएगा। हालांकि जो इससे पहले वाला एशियाई खेल था यानी अठारहवां एशियाई खेल, उसका आयोजन सन 2018 में किया गया था। तो वैसे तो कायदे से इसका आयोजन अठारह चार बाईस यानी 2022 में होना था, लेकिन हो कब रहा है 2023 में। उसका कारण है कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन के कारण इसको बढ़ा दिया गया। लेकिन जो अगला एशियाई खेल है ना, बीसवां एशियाई खेल, वो बाईस चार छब्बीस यानी 2026 में जापान में आयोजित किया जाएगा। और इक्कीसवां एशियाई खेल जो है वो दोहा, जो कि कतर की राजधानी है, वहाँ पर 2030 में किया जाएगा। और बाईसवें एशियाई खेल का जो आयोजन है वो सऊदी अरब में 2034 में किया जाएगा। अच्छा, चारों के चारों एशियाई खेल से संबंधित हैं और आपके 2034 तक काम आने वाले हैं। तो आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। मैं आपको यहाँ पर एक छोटी सी कहानी बताऊंगा, आप उस कहानी को एक बार सुन बस लेना, वो कहानी आपके दिमाग में फिट हो जाएगी। और आगे मैं आपको बता दूंगा कि उस कहानी से कैसे आपको सभी चीज़ें याद हो चुकी हैं। तो यहाँ पर देखिए, एशियाई खेल में आपको एक शब्द मिल जाएगा एशिया आई, एशियाई एशिया आई। और यहाँ पर 19 में आपको शब्द मिल जाएगा ऊ नॉइस, उन्नीस ऊ नॉइस। नॉइस मतलब क्या होता है, शोर होता है। चाइना, चाइना में आपको चार शब्द मिल जाएगा और तेईस जो शब्द लिखा हुआ है तेईस में आपको ताई शब्द मिल जाएगा, ठीक है, ताई ताऊ। तो ऐसा समझिए कि यहाँ पर शब्द क्या लिखा हुआ है, ए सिया आई। ताई जी जाहिर सी बात है कि यहाँ पर ताई शब्द लिखा हुआ है ना, तो जो सिया है वो किसके घर आई हुई है, ताई के घर आई हुई है, ठीक है, ताई ताईस। तो सिया जब ताई के घर आती हैं तो जाहिर सी बात है, मान लीजिए ताई जो है वो किसी न किसी काम में लगी होंगी, किचन में होंगी, तो ताऊ जी सबसे पहले मिलेंगे। तो जाहिर सी बात है जैसे ही वो सिया को देखेंगे, जैसे ही सिया आई तो ताऊ जी ने जोर से बताया ताई जी को कि ए सिया आई हुई है, है ना। क्या बोलेंगे कि ए सुनो सिया आई हुई है। तो ऐसा जोर से बोलेंगे मतलब नॉइज़ करेंगे। तो अगर सिया आएगी तो क्या बोलेंगे कि ए सिया आई हुई है, उसके लिए चाय पानी की व्यवस्था कर दो, है ना, या फिर सिया को चाय पानी दो।
तो अंदर से ताई जी क्या बोलेंगी, हाँ लाती हूँ बैठाओ, यही बोलेंगी ना कि बैठाओ सिया को, हाँ लाती हूँ। तो ताऊ जी ने क्या बोला सिंपल सा कि ए सिया आई हुई है, चाय पानी दो। तो ताई जी ने बोला हाँ। तो चाय फॉर चाइना, पानी दो, पानी फॉर जापानी यानी जापान। और ताऊ जी ने बोला चाय पानी दो, तो ताई जी ने बोला हाँ, ठीक है। तो दो और हा, तो क्या हो गया दोहा। तो दोहा से भी आपको याद हो गया कि कतर की राजधानी दोहा में जो तीसरा वाला है वो। तो चाय पानी दो, चाय फॉर चाइना, पानी फॉर जापानी और दोहा, तो दोहा से आपको याद हो गया कतर की राजधानी दोहा। और ऐसा किसने बोला, ताऊ जी ने और ताई जी ने। तो ताई फॉर ताइस, और जब ताऊ जी बोल रहे थे ना तो ताऊ जी ने नॉइस किया था, जोर से आवाज़ दी थी, नॉइस फॉर उन्नीस। तो उन्नीसवां एशियाई खेल जो है उसका आयोजन चाय से चाइना में, कब, ताई फॉर तेईस यानी 2023 में, है ना। और उसके बाद मैंने आपको बता ही दिया कि वैसे तो 22 में होने वाला था, ऐसे भी आप कर सकते हो कि ताऊ जी ने जोर से नॉइस करते हुए, यानी आवाज़ जोर से नॉइस करते हुए अपने वॉइस में ताई जी को बताया, तो वॉइस से आपको 22 भी याद हो जाएगा, ठीक है, 22 23 याद हो जाएगा। तो ऐसा समझिए कि 22 में होना था, 23 में हुआ, तो 22 चार छब्बीस अगला वाला, छब्बीस चार तीस अगला वाला और तीस चार चौंतीस उससे भी अगला वाला, तो ये भी आपको याद हो गया वर्ष। अब मैंने बोला चाय पानी दो, तो चाय से चाइना, पानी से जापानी और दो हा फॉर दोहा भी हो गया। अब जो बचता है सऊदी अरब, तो सऊदी अरब के लिए आपको क्या करना है कि जब सिया जाएगी, है ना, मान लीजिए सिया कहीं जा रही है, तो जब सिया अपने घर वापस जाएगी तो जाहिर सी बात है सिया को कुछ ना कुछ ताऊ जी या फिर ताई जी देंगे। तो सिया जा रही है तो ताऊ जी या फिर ताई जी ने सौ रुपये दी, तो सौ दी किसको, सिया को दी, सौ दी फॉर सऊदी अरब। तो आप ऐसे चारों को याद रख सकते हैं कि उन्नीसवां एशियाई खेल चीन में 2023 में होगा, बीसवां एशियाई खेल जापान में 2026 में होगा, इक्कीसवां एशियाई खेल कतर की राजधानी दोहा में 2030 में होगा और बाईसवां एशियाई खेल जो है वो 2034 में सऊदी अरब में आयोजित किया जाएगा। याद हो गया ना, एक छोटी सी कहानी है, बस मैंने थोड़ा सा बड़ा बता दिया है, बाकी आपके दिमाग में छोटी सी कहानी रखनी है कि ताऊ जी ने बोला जोर से आवाज़ लगाकर कि ए सिया आई हुई है, उसको चाय पानी दो। ताई जी ने बोला हाँ ठीक है, सिया को बैठाओ लाती हूँ, चाय पानी दो, ठीक है। तो चाय से चाइना, पानी फॉर जापानी, दो फॉर दोहा। और जब सिया जाने लगी तो सौ रुपये उसको दे दिया गया, तो सौ दी, तो सऊदी फॉर सऊदी अरब। और नॉइस किया था ताऊ जी ने, नॉइस फॉर उन्नीस, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल की, जिसका आयोजन सन 2022 में किया गया और कहाँ किया गया, तो ये किया गया है इंग्लैंड में, ठीक है। अब बाईस और 2022 अलग से कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। और आपको पता है राष्ट्रमंडल देश किनको बोलते हैं, जो कभी न कभी ब्रिटेन से जुड़े थे या फिर ब्रिटेन के गुलाम थे। और इंग्लैंड और ब्रिटेन में ज़्यादा अंतर है नहीं, आपको पता है ब्रिटेन में कौन-कौन से आते हैं, तो इंग्लैंड, उत्तरी आयरलैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स, ठीक है। तो कुल मिलाकर जो इंग्लैंड के कभी न कभी गुलाम थे वही राष्ट्रमंडल देश बोले जाते हैं। तो बाईसवां राष्ट्रमंडल जो खेल है वो 2022 में इंग्लैंड में ही खेला गया था।
अगला वाला यानी तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2026 में खेला जाएगा और कहाँ खेला जाएगा तो वो खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया में। तो 22 चार साल का गैप 26। तो यहाँ पर देखिए जो राष्ट्रमंडल है उसको कर लेते हैं राष्ट्र मर्डर, ठीक है, राष्ट्रमंडल राष्ट्र मर्डर, और किसी का मर्डर होगा किसी न किसी अस्त्र से होगा, अस्त्र फॉर ऑस्ट्रेलिया। तो याद रखिएगा कि तेईसवां राष्ट्रमंडल जो खेल है उसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में 2026 में किया जाएगा। अच्छा, यहाँ पर जो 23 लिखा हुआ है ना, इसके आगे भी एक 23 वाला आएगा, तेईसवां फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप। तो जब भी 23 आपके सामने आए तो दो गुणे तीन कर लीजिएगा तो छः आ जाएगा, छः मतलब छब्बीस अर्थात 2026। तो जब भी तेईसवां होगा तो 2026 में होगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और अगला जो है वो है तेईसवां फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप। इसका आयोजन मैंने आपको बताया तेईस है तो दो गुणे तीन यानी छः, दो हज़ार छब्बीस। तो इसका आयोजन 2026 में किया जाना है, कहाँ? अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा। फुटबॉल में आपको सब मिल जाएगा फुटबॉल। आपको पता है जो हमारी आंखें हैं वो बॉल की तरह होती हैं, तो फूटने की बात हो रही है, फूटने की बात हो रही है। अमेरिका में अम्मी, मैक्सिको में मैं इसकी और काना में और कनाडा यानी काना हो गया, मतलब कोई बोला कि मम्मी मैं इसकी आँख को काना कर दूंगा, तो जाहिर सी बात है वो उसकी बॉल को, एक बॉल को जो आँख है उसको फोड़ने की बात कर रहा है, तो फोड़ देगा बॉल। बोला कि मैं मम्मी इसके आँख को काना कर दूंगा, अम्मी मैं इसको काना कर दूंगा, अम्मी फॉर अमेरिका, मैं इसको फॉर मैक्सिको और काना फॉर कनाडा। तो याद रखिएगा कि तेईसवां FIFA football world cup America, Mexico और कनाडा में आयोजित किया जाएगा सन 2026 में। अगला है नौवां फीफा महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप, जिसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में किया जाना है, वो भी 2023 में। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, महिला और फुटबॉल की बात हो रही है, तो जाहिर सी बात है ऐसा समझिए कि कोई महिला है जो कि फुटबॉल खेल रही है और गलती से उसने फुटबॉल को किक किया और फुटबॉल जो है फूट गई। तो जाहिर सी बात है फुटबॉल अगर फूट जाए तो वो एक तरीके से सब तालियां बजाने लगेंगे कि इतना मतलब कि शानदार किक था कि फुटबॉल ही फूट गई, सब तालियां बजाएंगे और न्यूज़ में आ जाएगा तालियां फॉर ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूज़ फॉर न्यूजीलैंड। तो याद रखिएगा कि नौवां फीफा महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप जो है उसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में किया जाएगा 2023 में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं तेरहवें विश्व कप क्रिकेट की, जिसका आयोजन 2023 में भारत में ही किया जाने वाला है। साथ ही साथ चौदहवें विश्व कप क्रिकेट का आयोजन दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नमीबिया में 2027 में किया जाएगा और पंद्रहवें विश्व कप क्रिकेट का आयोजन जो है भारत और बांग्लादेश में 2031 में किया जाएगा। ये 50 ओवर वाले क्रिकेट की बात हो रही है। अब आपको पता है कि अगर अभी देखें तो क्रिकेट में और हॉकी में सबसे ज़्यादा मजबूत टीम कौन सी है? भारत है। नॉर्मली हॉकी में उतनी ज़्यादा नहीं है, क्रिकेट में जीतती है, लेकिन जो हॉकी है भारत का राष्ट्रीय खेल है, तो जाहिर सी बात है ऐसा हम लोग कह सकते हैं कि हॉकी में भी इंडिया क्या है मजबूत है, क्योंकि वो हमारा राष्ट्रीय खेल है। तो भारत क्रिकेट में और हॉकी में मजबूत है, तो क्रिकेट का और हॉकी का जो वर्ल्ड कप है वो भारत में इसी साल किया जाएगा। ठीक है, तो हॉकी का भी मैं आगे लिख देता हूँ, कौन सा? पंद्रहवां पुरुष हॉकी विश्व कप, जिसका आयोजन भारत के भुवनेश्वर में राउरकेला में किया जाएगा 2023 में ही। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जो बात हो रही है किसकी, विश्व कप की। तो तेरहवा तो मैंने आपको याद करवा दिया कि भारत में होगा, लेकिन उसके आगे वाला जो है वो दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नमीबिया में, कुल मिला के दक्षिण अफ्रीका मुख्य है। तो यहाँ पर देखिए चौदहवें विश्व कप की बात हो रही है। आपको पता है कि भारत में जब विश्व कप होगा तो कितने ज़्यादा वहाँ पर ऑडियंस आती है, पूरा जो स्टेडियम है भर जाता है, बाहर भी लोग बैठे रहते हैं, बिल्डिंग के ऊपर से देखते हैं। भारत में एकदम जो क्रिकेट है वो पागलपन की तरह है, दूसरे देशों में इतना ज़्यादा नहीं है लेकिन भारत में है। तो भारत में जब क्रिकेट होगा तब तो अच्छी बात है, मतलब इस साल होगा वो अच्छा है, लेकिन अगला वाला जब नहीं होगा विश्व कप तो जाहिर सी बात है एकदम फीका फीका लगेगा, है ना, फीका फीका लगेगा। फीका मतलब दक्षिण अफ्रीका, और जब फीका फीका लगेगा तो भारत फिर से कोशिश करेगा कि भारत में ही हो जाए, मतलब अपने ही देश में हो जाए। तो ये अभी तो भारत में होगा, फिर फीका फीका लगेगा, जब फीका लगेगा तो भारत फिर से अपने देश में करवाएगा। तो भारत और देश फॉर बांग्लादेश। तो याद रखिएगा कि तेरहवा जो है भारत में, चौदहवा जो है दक्षिण अफ्रीका के साथ जिम्बाब्वे और नमीबिया में, और पंद्रहवा जो है फिर से भारत और बांग्लादेश में आयोजित किया जाएगा। अच्छा, अगर जब ऐसा होगा कि भारत विश्व कप का आयोजन बार बार लेगा तो आपको पता है जो सबसे ज़्यादा जलने वाला देश है भारत से कौन सा, पाकिस्तान, है ना। तो पाकिस्तान एकदम कूदने लगेगा, उसको मिर्ची लग जाएगी, बोलेगा बार बार विश्व कप का आयोजन भारत करवाता है। हालांकि उसकी स्थिति नहीं है कि वो करवा सके, लेकिन फिर भी कूदेगा। तो अगर ऐसा होगा तो भारत क्या करेगा, उसको एक टॉफ़ी दे देगा, छोटे बच्चे की तरह, बच्चा ही है वैसे भी भारत का पाकिस्तान, तो उसको टॉफ़ी दे के मना लेगा कि परेशान मत हो, एक टॉफ़ी पकड़ो और आराम से बैठे रहो। तो टॉफ़ी दे देगा। टॉफ़ी से आप याद रखिएगा कि आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी जो है वो पाकिस्तान में आयोजित होगी, मतलब जो अगली वाली है दसवीं आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी वो पाकिस्तान में आयोजित की जाएगी। और इसका वर्ष याद रखना है तो 2025 है, मैंने आपको बताया 25 में आपको बच्चीस शब्द मिल जाएगा, बच्ची, तो बच्चों को टॉफ़ी दे के मनाते हैं ना, तो ऐसे ही पाकिस्तान को टॉफ़ी दे के मना लेंगे। और जब टॉफ़ी पा जाएगा, मान जाएगा, तो अगली बार जो आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी है उसको भी भारत में आयोजित करवा लेंगे। तो अगला जो है यानी ग्यारहवा आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी जो है वो भारत में आयोजित किया जाएगा पच्चीस चार दो हज़ार उनतीस में। तो सीधा सा आपको छः याद हो चुके हैं। पहला विश्व कप यानी तेरहवा विश्व कप क्रिकेट भारत में होगा, फिर फीका लगेगा तो दक्षिण अफ्रीका, फीका लगेगा तो भारत फिर से अपने देश में करवाएगा, तो अपने देश में भारत करवाएगा, देश फॉर बांग्लादेश और भारत, तो भारत और बांग्लादेश में उसके अगले वाला होगा। और मैंने आपको बताया कि भारत जो है वो क्रिकेट के साथ साथ हॉकी उसका राष्ट्रीय खेल है, तो उसमें भी मजबूत है। तो हॉकी मतलब पंद्रहवा पुरुष हॉकी विश्व कप वो भी भारत में इसी साल आयोजित किया जाएगा। और मैंने आपको बताया जब भारत में आयोजित होगा तो पाकिस्तान जो कि बच्चा है, हमेशा जलता रहता है, भारत से कूदने लगेगा, तो भारत उसको टॉफ़ी पकड़ा देगा। टॉफ़ी मतलब ट्रॉफी, यानी आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी। तो पाकिस्तान में बच्चा है, बच्चा फॉर बच्चीस, पच्चीस, बच्चीस, ठीक है, तो बच्चे को टॉफ़ी पकड़ाए और अगले साल टॉफ़ी भी छीन लिए, मतलब फिर अगले साल भारत में आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी का भी आयोजन किया जाएगा। बहुत ही अच्छे से याद हो गया, कोई अलग से बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी मुझे, ठीक है।
तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं पंद्रहवें महिला हॉकी विश्व कप की, जिसका आयोजन सन 2022 में हो चुका है स्पेन और नीदरलैंड में। तो यहाँ पर देखिए स्पेन में पेन, पेन फॉर पंद्रह, ठीक है। और आपको पता है हॉकी जो है मारने पीटने के काम में आती है, तो गलती से अगर महिलाओं को लग गया तो पेन होगा। तो आप ऐसा कह, कह सकते हैं कि वही महिलाएं हॉकी खेलना पसंद करती हैं जिसको जो कि निडर हों, है ना। जो महिलाएं निडर होती हैं, पेन से नहीं डरती, वही हॉकी खेल सकती हैं। तो पेन फॉर स्पेन और निडर फॉर नीदरलैंड। तो याद रखिएगा कि पंद्रहवां महिला विश्व कप जो है हॉकी का, वो कहाँ पर आयोजित किया गया था? स्पेन और नीदरलैंड में, ठीक है। इसके बाद अगला है नौवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप, जिसका आयोजन अमेरिका व वेस्ट इंडीज में किया जाएगा 2024 में, क्योंकि पिछला वाला 2020 में हो चुका है। और अगला है आठवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप, जिसका आयोजन दक्षिण अफ्रीका में 2023 में किया जाएगा, यानी इसी साल। अब देखिए दोनों में ध्यान दीजिएगा क्या लिखा हुआ है, टी ट्वेंटी, तो टी शब्द लिखा हुआ है कुल मिलाकर। तो अगर मैं देखूं यहाँ पर तो अमेरिका में अम्मी शब्द मिल जाएगा और वेस्ट इंडीज में वेस्ट। तो अगर मैं आपसे ये बोलूं कि अगर अम्मी कोई टी बनाती है, माँ कोई टी बनाती है तो एकदम बेस्ट होती है, है ना। और अम्मी को छोड़कर अगर कोई टी बनाए तो एकदम फीकी होती है, मतलब अगर और कोई महिलाएं बनाएं तो एकदम टी जो होती है फीकी होती है। तो महिलाओं का जो टी है वो फीका, फीका फॉर दक्षिण अफ्रीका। लेकिन अगर अम्मी बनाए तो टी, टी जो है बेस्ट होती है, अम्मी फॉर अमेरिका और बेस्ट फॉर वेस्ट इंडीज। तो ऐसे याद रखिएगा कि अम्मी टी बनाकर दे रही हैं तो सबसे पहला जो पुरुष वाला टी ट्वेंटी विश्व कप है वो कहाँ पर होगा? अमेरिका और वेस्ट इंडीज में। तो अम्मी बनाकर दे रही हैं, मान लीजिए मुझे अम्मी बनाकर दे रही हैं तो एकदम बेस्ट लगेगी, ठीक है। तो पुरुषों का जो टी ट्वेंटी है, मतलब पुरुषों को अम्मी की बनाई हुई चाय अच्छी लगती है, तो पुरुषों का टी ट्वेंटी विश्व कप अमेरिका और वेस्ट इंडीज में, और महिलाओं का टी ट्वेंटी जो विश्व कप है वो अगर महिलाएं बनाए तो फीका, फीका फॉर दक्षिण अफ्रीका, तो दक्षिण अफ्रीका में इसी साल खेला जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला है पुरुष रग्बी विश्व कप, इसका आयोजन इसी वर्ष 2023 में फ्रांस में किया जाना है। रग्बी में आपको शब्द मिल जाएगा रंगवे, मतलब रंगने की बात। आपने देखा होगा होली के टाइम पे एकदम कोई भी मिल जाए पकड़ के उसको रंग देते हैं, तो वो एकदम फंसा हुआ महसूस करता है कि यार कहाँ फंस गए, है ना, एकदम पूरा उसको काला कर दे, भूत बना दे, तो जाहिर सी बात है वो सोचेगा यार कहाँ फंस गए, फंसना फॉर फ्रांस। तो याद रखिएगा कि पुरुष रग्बी जो विश्व कप है वो फ्रांस में 2023 में यानी इसी साल आयोजित किया जाएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं विश्व सैन्य खेल की। जो विश्व सैन्य खेल है इसका आयोजन 2023 में, मतलब इसी साल कोलंबिया के बोगोटा में आयोजित किया जाएगा। तो विश्व सैन्य खेल मतलब सेना का खेल है, तो बम गोला चलेगा, बम गोला फॉर बोगोटा, बम गोटा, ठीक है, बम गोला। तो आप ऐसे याद रखिएगा, बाकी इसी साल का है तो मैं वो आपको वर्ष याद नहीं करवाऊंगा। एक और है विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप, जो कि 2023 में भारत में ही आयोजित की जाने वाली है, तो आप इसको खुद से याद रखिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अपना ये वीडियो कंप्लीट हुआ। अगर आप इसका फुल एमसीक्यू टेस्ट सॉल्व करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर आइए और सर्च करिए Trick Point क्विज और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर सभी वीडियो के फ्री में क्विज सॉल्व करवाए जाते हैं। और पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पर सर्च करिए Trick Point और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर सभी वीडियो के फ्री में जो है पीडीएफ भी प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर चाहते हैं कि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।